हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को और इस वीडियो में बात करने वाले हैं pakistan vs netherlands के बीच में दो वर्ल्ड कप में दूसरा मुकाबला खेला जाएगा दोस्तों, उसके Dream11 Prediction के बारे में कि इस मैच में दोस्तों हमको अपनी टीम में कौन से प्लेयर्स को रखना चाहिए, बॉलर्स को रखना चाहिए, Pitch Report क्या रहेगी, हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या है, ट्रम्प कार्ड प्लेयर कौन सा रहने वाला है स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के लिए, सब कुछ आपको वीडियो में बताऊंगा। वीडियो पूरा देख के जाना, छोटी सी वीडियो है, सब कुछ आप समझ जाओगे और खुद से एक बेहतरीन Dream11 में ग्रैंड लीग स्मॉल लीग की टीम बना के ढेर सारा पैसा इस मैच में आप लोग विन कर लोगे दोस्तों। ये मैच खेला जाएगा दोस्तों दोपहर के दो बजे, तो डेढ़ बजे दोस्तों जैसे ही टॉस होगा उसके बाद लाइनअप आ जाएगा। तो लाइनअप आने के बाद जो मेरी फाइनल टीम रहेगी वो मैं आपको अपने टेलीग्राम पर दे दूंगा। तो अगर आपको इस मैच में हमारी टीम से खेलनी है, विनिंग टीम जो मेरी रहती है टेलीग्राम पर ही देता हूँ टॉस होने के बाद, तो भाई आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, कमेंट बॉक्स में फर्स्ट कमेंट पिन किया, तो वहाँ से आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। आप लोग मेरी टीम से सिर्फ पाँच मैच खेल के देखो दोस्तों, अगर आपको पाँच मैच में से चार मैच विनिंग नहीं हुए तो आप लोग टेलीग्राम छोड़ के चले जाना, क्योंकि दोस्तों जो मैं टीम देता हूँ टेलीग्राम पर वो मेरी विनिंग टीम रहती है, चाहे मेरी ग्रैंड लीग की टीम हो चाहे स्मॉल लीग की टीम हो। हर मैच में हम लोग हर रोज़ प्रॉफिट कमाते हैं और एशिया कप में लगातार तीन मैच में मैंने ग्रैंड लीग विन करा है, वो भी आप जाके वहाँ पर प्रूफ देख लेना, उसके बाद ही आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन करना, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं इस मैच के बारे में कि कौन से प्लेयर को हमको अपनी टीम में इस मैच में रखना चाहिए। उससे पहले यहाँ पर दोस्तों मैं आपको कुछ स्टैट्स दिखा देता हूँ, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन सी टीम यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है और कौन सी टीम यहाँ पर वीक नज़र आ रही है। तो यहाँ पर पाकिस्तान के लास्ट के पाँच मैच देखोगे तो उन्होंने दो मैच को हारा है और दो मैच को विन किया और एक मैच रिजल्ट टाई हो गया। वहीं पर आप देखोगे नीदरलैंड का तो दो मैच इन्होंने भी विन किया और दो मैच यहाँ पर इन्होंने हारा और एक मैच यहाँ पर इनका ड्रॉ हो गया, ठीक है। दोनों टक्कर का मुकाबला है, लेकिन भाई यहाँ पर पाकिस्तान थोड़ी फेवरेट है, अस्सी परसेंट यहाँ पर चांस है पाकिस्तान को विन करने की। आगे बात करें उससे पहले दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, जिन भाइयों ने अभी तक लाइक नहीं किया, और लाइक करके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा दोस्तों, ताकि आपका एक सब्सक्राइबर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा कीमती हो जाए। जब आप लोग सब्सक्राइब करते हो तो हमारे को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट मिलता है अंदर से, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर वेन्यू स्टेट्स की बात करें तो यहाँ पर मैच खेला जाएगा दोस्तों राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में। बैटिंग पिच रहने वाली है, पेसर्स के लिए यहाँ पर शानदार मदद मिलेगी, ओवरऑल बैटिंग पिच रहेगी, ओवरकास्ट कंडीशन रहेगा, घने बादल छाए रहेंगे, बारिश होने की कोई संभावना नहीं। लास्ट पाँच ओडीआई मैच के यहाँ पर रिकॉर्ड की बात करें तो एवरेज स्कोर यहाँ पर दो सौ छियासठ का है। टोटल पाँच मैच में यहाँ पर उन्यासी विकेट गिरे, जिसमें से पेसर्स ने छप्पन, स्पिनर्स ने तेईस विकेट निकाले थे। यहाँ पर फास्ट बॉलर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले दोस्तों आज के मैच के लिए। यहाँ पर हेड टू हेड में तीन मैच खेले गए, जिसको भाई तीनों मैच पाकिस्तान ने इजीली विन किया था। यहाँ पर दोस्तों हम लोग पाकिस्तान के फेवर में टीम बनाने वाले हैं, क्योंकि भाई पाकिस्तान इस मैच को एक तरफा विन करने वाली है। अगर अगर पहले पाकिस्तान बॉलिंग करेगी तो भाई ग्रैंड लीग के लिए बहुत ही शानदार मैच होने वाला है, और अगर पहले पाकिस्तान बैटिंग करते तो थोड़ा बहुत आपको मेहनत करने की ज़रूरत रहेगी। फिर भी मैं आपको सब कुछ वीडियो में बता दूंगा, तो आपको भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं रहने वाली है। अभी जो चीज़ें मैं आपको बताऊँगा तो ध्यान से देखना और समझना, यही आपके लिए भाई मेन टॉपिक यहाँ से शुरू होने वाली है।
दोस्तों यहाँ पर आप लोग को विकेट कीपर सेक्शन में पाकिस्तान की तरफ से मोहम्मद रिजवान देखने को मिल जाएंगे। मोहम्मद रिजवान दोस्तों चार नंबर पर बैटिंग करेंगे और इस समय इनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी गजब का चल रहा है। अभी जो यहाँ पर वार्म अप मैच हुआ तो उसमें इन्होंने 80 प्लस रन मारा था दोस्तों, तो काफ़ी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। तो विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पर आपको सबसे अच्छी चॉइस मिलेगी मोहम्मद रिजवान के रूप में। आपको अपनी टीम में मोहम्मद रिजवान को रख लेना, ना ही यहाँ पर आपको रखना है एसवर्ड्स को, ठीक है। और बाकी यहाँ से कोई खेलने वाला नहीं है दोस्तों, ठीक है। एसवर्ड्स को रखने की गलती मत कर लेना, आप लोग यहाँ पर मोहम्मद रिजवान को रखना, क्योंकि यहाँ पर मोहम्मद रिजवान ही ड्रीम टीम में आने वाला है, ठीक है। चाहे बैटिंग फर्स्ट हो बैटिंग सेकंड में, मोहम्मद रिजवान को आप लोग अपनी टीम में रख लेना दोस्तों। यहाँ पर बात करेंगे हम लोग बैटिंग सेक्शन में, तो बाबर आजम आपको दिख जाएंगे पाकिस्तान की तरफ से। तीन नंबर पे दोस्तों बैटिंग करने के लिए आएंगे और इनका भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी गजब का चल रहा है। अभी जो वार्म अप मैच हुआ तो उनमें उन्होंने थोड़ा बहुत रन बनाया था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों नीदरलैंड का एक बॉलर है जो इनको हमेशा परेशान करता है, मैं कौन सा बॉलर अभी आपको बताऊंगा। इसके लिए इनको आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं बनाना है, ठीक है। स्पेशली तब जब पहले बाबर आजम बैटिंग करे, पाकिस्तान जब पहले बैटिंग करेगी तो इनको आपको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाना है। सेकेंड इनिंग में भी आपको नहीं बनाना है, सिर्फ वीसी ट्राई कर सकते हो। कैप्टन इस मैच में बनाने की आप लोग गलती मत करना, क्योंकि नीदरलैंड का एक बॉलर है भाई जो इनको बहुत परेशान करता है और वो बॉलर पूरा दस ओवर बॉलिंग करने वाला है, तो इनका विकेट लेके जाने वाला है, ठीक है। बाकी आप लोग यहाँ पर अपने टीम में एज अ प्लेयर तो रखना ही दोस्तों, क्योंकि भाई बहुत ही शानदार प्लेयर है, कभी भी रन बना सकता है। बाबर आजम एक टॉप क्वालिटी बैट्समैन है, इंटरनेशनल ओडीआई में नंबर वन बैट्समैन है। मैक्स वुड दोस्तों ओपनिंग करेंगे। मैक्स वुड कभी कभी बॉलिंग भी कराते हैं दोस्तों, ठीक है। और right hand batsman off break bowler है, लेकिन भाई मुझे लग रहा है कि इस मैच में शाहीन आफरीदी इनका विकेट जल्दी निकाल देगा या हसन अली जल्दी विकेट निकाल देगा। तो भाई मैं यहाँ पर नीदरलैंड के ऐसे प्लेयर्स को रखूँगा जो भाई इस मैच में बॉलिंग बैटिंग दोनों से पॉइंट देवे, उन्हीं प्लेयर्स को मैं रखने वाला हूँ जो कि पूरे दस ओवर बॉलिंग करावे और बैटिंग से भी ठीक ठाक पॉइंट दे देवे। तो यहाँ पर मैं मैक्स वुड को भी नहीं रखने वाला हूँ। इमामुल हक दोस्तों ये भी काफ़ी शानदार रहने वाले हैं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और भाई कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करना, स्पेशली जब पहले पाकिस्तान बैटिंग करे, ठीक है। हालांकि अभी जो वार्म अप मैच हुआ तो उसमें इन्होंने कुछ ज़्यादा रन नहीं बना पाए थे, लेकिन भाई इमामुल हक बहुत ही शानदार बैट्समैन है। अभी जो रिसेंट में मैच हुआ था एशिया कप में और अफगानिस्तान में सीरीज जो खेली थी अफगानिस्तान से, वहाँ पर भी रन बनाए थे, एशिया कप में भी इन्होंने रन बनाया था। तो यहाँ पर इमामुल हक को जरूर रखेंगे दोस्तों हम लोग। बाकी यहाँ से फ़खर जमान है, ये भी ओपनिंग करेंगे, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है दोस्तों, लेकिन मुझे लग रहा है कि इनका विकेट निकाल सकता है दोस्तों जो नीदरलैंड का ऑफ ब्रेक बॉलर है। लेकिन भाई हम लोग अपनी टीम में रख लेंगे इनको भी, क्योंकि भाई दोनों में से कोई भी एक चलेगा तो लंबी बारी खेलने वाला है, क्योंकि सामने नीदरलैंड है, ठीक है। हमें नहीं पता कौन सा भाई इस दोनों में से कौन सा फ्लॉप होने वाला है। तो स्मॉल लीग में दोनों को रखेंगे और ग्रैंड लीग में एक प्लेयर को ड्रॉप करेंगे एक टीम में और एक प्लेयर को ड्रॉप करेंगे एक टीम में, ठीक है। आपको मैंने बता दिया। यहाँ पर बात करेंगे डब्ल्यू एयर से तीन नंबर पर बैटिंग करने के लिए आएंगे, इनको भी भाई ड्रॉप करेंगे। नीदरलैंड का कोई भी हम लोग बैट्समैन को अपने टीम में यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से पिक नहीं करने वाले हैं। ओपनिंग करेंगे यहाँ पर दोस्तों वी सिंह, इनको भी ड्रॉप कर देंगे। बाकी यहाँ पर टी नीद मारू पाँच नंबर पर बैटिंग करेंगे आएंगे, इनको भी ड्रॉप करेंगे। बाकी यहाँ से सऊद शकील खेलने की उतनी चांस नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर बेडी लेडी है, चार नंबर पर बैटिंग करने वाले हैं दोस्तों, पूरे के पूरे दस ओवर बॉलिंग भी करेंगे और चार नंबर पर बैटिंग करेंगे। वीसी भी ट्राई कर सकते हो आप लोग जब पहले बीडी लेडी बैटिंग करे, मतलब नीदरलैंड बैटिंग करे, तो यहाँ पर बीडी लेडी को हम लोग अपनी टीम में रखेंगे।
सद्दाब खान सात नंबर पर बैटिंग करेंगे दोस्तों और भाई लेग ब्रेक बॉलर है, पूरे दस ओवर बॉलिंग जाने वाली है। आपको इस मैच में इनको देखने को मिल जाएगी, दस ओवर बॉलिंग करेंगे। हालांकि इस मैच में ज़्यादा विकेट आपको नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि भाई देखो बैटिंग पीछे और फास्ट बॉलर को यहाँ पर मदद मिलती है, लेकिन टॉप क्वालिटी स्पिनर से, लेकिन इंडिया के सामने काफ़ी इनकी कुटाई पिटाई होती है, लेकिन कमज़ोर टीमों के सामने दो दो तीन तीन विकेट निकालते हैं। तो सिनारियो में इस मैच में भी दो से तीन विकेट निकाल सकते हैं। तो एक टीम में इनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर लेना, बाकी स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर रख लेना, ठीक है। सी एकरमैन छः नंबर पर बैटिंग करेंगे दोस्तों और इस मैच में पूरे के पूरे दस ओवर बॉलिंग भी करने वाले ऑफ ब्रेक बॉलर है। यही मैं आपको बोल रहा था सी एकरमैन भाई इनका ये बॉलर ऐसा है जो कि यहाँ से भाई दोनों को आउट कर सकते हैं, इमाम हक और फ़खर जमान को स्टार्टिंग के ओवर में ही, ठीक है। लेकिन भाई हम लोग रखने वाले हैं फ़खर जमान, इमाम हक को भी और यहाँ पर सी एकरमैन को भी रखने वाले हैं। बाकी दोस्तों यहाँ से इफ्तिखार अहमद है, इफ्तिखार अहमद दोस्तों छः नंबर पे बैटिंग करेंगे और इस मैच में बॉलिंग भी करा सकते हैं, ऑफ ब्रेक बॉलर, क्योंकि सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंड बैट्समैन उनके सामने बॉलिंग करा सकते हैं। ओवरऑल एक अच्छी पिक रहेंगे, तो इफ्तिखार अहमद को भी हम लोग अपने टीम में यहाँ पर रखने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। बाकी यहाँ पर मोहम्मद नवाज है, ये भी आपको खेलते हुए दिख जाएंगे, लेकिन आठ नंबर पर बैटिंग करेंगे और मुझे नहीं लगता कि इतना ये इस मैच में खास रहने वाले हैं। अगर आप भाई रिस्क लेते हो तो अपनी टीम में पिक कर सकते हो, लेकिन मैं आपको बोलूँगा आप लोग पिक मत करना, वेस्ट जाने वाले हैं। आगा सलमान है पाँच नंबर पर बैटिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे और अभी यहाँ पर जो मैच हुआ था दोस्तों वार्म अप मैच, उसमें भी इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, ऑफ ब्रेक बॉलर है और इसी ग्राउंड पर इन्होंने परफॉर्म किया था। लेकिन भाई वो वार्म अप मैच था और ये एक वर्ल्ड कप का दूसरा मैच खेला जाएगा, तो भले भाई कमज़ोर टीम है लेकिन भाई फाइटिंग करेगी, तो मुझे नहीं लगता आगा सलमान को वो लोग विकेट देंगे। फास्ट बॉलर को विकेट जरूर देके जाएंगे पाकिस्तान के। तो यहाँ पर हम लोग फा-, फास्ट बॉलर को अपनी टीम में रखने वाले हैं दोस्तों। तो यहाँ पर हम लोग आ गए हैं बॉलिंग सेक्शन में, तो बॉलिंग सेक्शन में आपको दिख जाएंगे पाकिस्तान की तरफ से भाई शाहीन शाह अफरीदी। इनको तो भाई आग बंद करके रख लेना, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है और भाई पहले पाकिस्तान बॉलिंग करे, आग बंद करके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना पूरे बीस टीम में, ठीक है। विकेट निकाल के लेके जाएगा चार पाँच। यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों हरीस रऊफ। हरीस रऊफ भाई ये भी बहुत ही शानदार है, फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करेगा तो डेथ में बॉलिंग करने के लिए आता है, ठीक है। अभी यहाँ पर नसीम शाह नहीं है तो नसीम शाह की जगह पे भाई हसन अली खेलेगा तो बॉलिंग करेगा स्टार्टिंग के ओवर में, पावर प्ले में ये आता है दस ओवर के बाद और डेथ तक बॉलिंग कराता है। तो मुझे लग रहा है कि भाई हरीस रऊफ, हसन अली और शाहीन शाह अफरीदी तीनों विकेट निकालने वाले हैं इस मैच में दबा के, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग रख लेंगे दोस्तों हरीस रऊफ को। बाकी एक प्लेयर को आपको रखना है, आप अगर नौ दो का कॉम्बिनेशन बनाते हो तो यहाँ से हसन अली को आप लोग ले सकते हो, ठीक है। हसन अली को तभी लेना जब पहले पाकिस्तान बॉलिंग करे, सारे बॉलर्स को ले लेना, कौन सा बॉलर ज़्यादा विकेट निकाल के लेके जाएगा हमें नहीं पता, लेकिन भाई तीनों बॉलर हमारे पास रहेंगे तो भाई हम लोग को स्मॉल लीग में जीतने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। बाकी आप लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में एक एक प्लेयर को रोटेट कर देना, एक टीम में हरीस रऊफ को ड्रॉप करना, एक टीम में यहाँ से हसन अली को लेके जाना, एक टीम में यहाँ से आप लोग हरीस रऊफ को लेके जाना, बीस टीम में पूरे शाहीन शाह अफरीदी को लेके जाना। बाकी यहाँ से मेल बनाने वाला हूँ आठ तीन का कॉम्बिनेशन, यहाँ से लेने वाला हूँ एलविन ब्रिक, बहुत ही शानदार रहता है दोस्तों और पूरे के पूरे दस ओवर बॉलिंग कराने वाला है। और भाई आठ नंबर पे बैटिंग आ जाएगी इसकी।
बैटिंग करता आठ नंबर पे, बैटिंग आ जाएगी क्योंकि स्टार्टिंग के ही ओवर में भाई विकेट जाने वाले हैं नीदरलैंड के। शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली और हरीश राव विकेट निकालने वाले हैं। ठीक है, आठ तीन का मैंने कॉम्बिनेशन बनाया। अगर आप लोग सात चार का कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हो तो यहाँ से इफ्तार अहमद को आप लोग हटा के यहाँ से आप लोग ले लेना। आर वन डेर मैरवी बहुत ही शानदार बॉलर है दोस्तों और पूरे के पूरे दस ओवर बॉलिंग कराने वाला है। Slow left arm orthodox bowler है, उनतीस परसेंट सिलेक्शन है। आप लोग ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में दोनों जगह पर ट्राई कर लेना दोस्तों। पूरे के पूरे दस ओवर बॉलिंग कराएगा और नौ नंबर पर बैटिंग करेगा, बैटिंग आ जाएगी और बैटिंग से भी भाई पॉइंट्स दे देगा। बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेता है। जो भाई अभी इसको नहीं जानते हैं मैं आपको बताता हूँ, बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेता है, हर मैच में भाई बीस तीस रन मार देता है, चाहे कौन सी भी कितनी भी भयंकर टीम रहने दो सामने। ठीक है, फिलहाल के लिए मैं इसको मैं ड्रॉप किया हूँ, लेकिन मैं भी फाइनल टीम में आपको लेके दे सकता हूँ इसको। जब मैं फाइनल टीम दूंगा तो हमारी टीम बन गई है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं, यहाँ पर भाई पहले बॉलिंग करेगी पाकिस्तान, तो यहाँ पर मैं कैप्टन बनाऊंगा हरीश रऊफ को, वाइस कैप्टन बनाऊंगा शाहीन शाह अफरीदी को। ठीक है, अगर पहले बैटिंग करेगी पाकिस्तान तो यहाँ पर कैप्टन बनाने वाला हूँ मैं इमामुल हक को। सभी लोग बना रहे दोस्तों, बाबर आजम को बनाने दीजिए, वाइस कैप्टन यहाँ पर मैं बनाऊंगा फिर मोहम्मद रिजवान को। ठीक है, अभी के लिए मैं मान रहा हूँ पाकिस्तान पहले बैटिंग कर रहे थे, मेरी टीम रहने वाली है कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ में। बाकी जो फाइनल टीम रहेगी दोस्तों, टॉस होने के बाद जब लाइनअप आएगा, कौन सा प्लेयर कहाँ पर खेल रहा है, कितने बॉलर कितने ओवर बॉलिंग करेंगे, जब हमको सब कुछ मालूम पड़ेगा उसके बाद मैं आपको मेरी फाइनल टीम दूंगा टेलीग्राम पर। टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया, तो वहाँ से आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। कमेंट बॉक्स में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया तो वहाँ से भी आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। सब कुछ फ्री में देता हूँ, कोई चीज़ का पैसा नहीं लेता हूँ। आप लोग मेरी टीम से सिर्फ पाँच मैच खेल के देखना, पाँच मैच से आपको चार मैच में अगर विनिंग नहीं होगी तो टेलीग्राम छोड़ के चले जाना। विनिंग टीम आपको मैं टेलीग्राम पर ही देता हूँ। बाकी वीडियो को लाइक करके दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइबर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा रहता है कीमती। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।